नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। और जिस तरीके से लगातार ED की कार्रवाई Mumbai में चल रही थी, जो patra chawl ghotala है हजारों करोड़ का, उस पर Sanjay Raut पर शिकंजा कसते हुए आज ED की जो कार्रवाई सुबह सुबह उनके घर पे होती है और उसके बाद किस तरीके से अब वो हिरासत में लिए जाते हैं, तो उसके बाद एक नाटक पूरा चलता है। जिस तरीके से Sanjay Raut अपने को एक नेता बताने की तौर पर तुले हुए हैं, किस तरीके से जो हिंदुत्व के लोगों हैं उन पर कार्रवाई की जाहिर करते हैं कि जो केंद्र सरकार है वो इन उन पर इसलिए कार्रवाई कर रही है कि क्योंकि जो Sanjay Raut हैं वो हिंदुत्व की बात करते हैं सामना में और ट्वीट में। तो इस पर हमारे साथ हैं अर्जुन खजूरिया जी। सर, जो आज हिरासत में लिया गया है ED द्वारा, ये किस मामले में लिया गया है और ये कितनी बड़ी कार्रवाई है?
देखिए, ED की तरफ से जो आज हिरासत में Sanjay Raut को लिया गया है, वो पहले से ही उनको अंदेशा था इस बात का कि वो जल्द ही उन पर इस तरह की कार्रवाई होगी। क्योंकि अगर बात की जाए ED की, 1 जुलाई को ED ने इन पर इनको बुलाया था पूछताछ के लिए। उसके बाद देखा जाए तो दो बार तलब किया गया ED की तरफ से, पहले 20 जुलाई को बुलाया गया, उसके बाद 27 जुलाई को बुलाया गया। लेकिन दोनों बार ही Sanjay Raut को आप देखो तो वो किस तरह के बहाने लगा रहे हैं। एक तरफ पहले वो बोलते हैं अभी संसद में मानसून सत्र चल रहा है, मैं नहीं जा सकता, मैं Mumbai में जो है उनके सामने पेश नहीं हो सकता, मुझे संसद में मानसून सत्र अटेंड करना है, मुझे 7 अगस्त के बाद तक का समय दिया जाए। ठीक है, एक बार हुआ। उसके बाद दूसरी बार दोबारा उनको 27 जुलाई को बुलाया गया। 27 जुलाई को बुलाया गया तो वहां पर वो फिर से बोल रहे हैं संसद का मानसून सत्र चल रहा है, और साथ में बोल रहे हैं कि उपराष्ट्रपति का चुनाव है 6 अगस्त को, तो मुझे जो है उसकी उसके चुनाव प्रचार में लगना है, मुझे उसकी तैयारी करनी है, तो मुझे सात अगस्त सात अगस्त के बाद बुलाया जाए। तो आप यहां पर सोचिए, एक ऐसा व्यक्ति अगर उसने कुछ किया नहीं है, जिस तरह वो अपने आप को खुद ही सर्टिफिकेट बांट रहे हैं सच्चाई का, अगर आपने कुछ किया नहीं है तो फिर आप भाग क्यों रहे हो ED की इस कार्रवाई से, ED के सवालों से आप दूर क्यों भागना चाह रहे हो? क्योंकि अगर बात की जाए तो ED ने जो इन पर कार्रवाई की है, 9 करोड़ रुपए और 2 करोड़ रुपए इनकी पत्नी वर्षा राउत, उनसे मिले 11 करोड़ रुपए उनसे मिले। और अभी एक बड़ा अपडेट आया है रिसेंटली ही अभी शाम में, उनके जब ये जो आज जो कार्रवाई चल रही है ED की, उसमें 11.5 लाख रुपए सीज किए गए ED की तरफ से। ED ऐसे क्यों पैसे सीज करेगी? और अगर बात की जाए इसमें Sanjay Raut की, तो वो लगातार मीडिया में Uddhav Thackeray को बचाने के तो बयान दे रहे हैं, लेकिन इससे रिलेटेड जब भी उनसे कोई सवाल पूछा जाता है तो वो सीधे बाला साहब ठाकरे पे पहुंच जाते हैं। बार बार बाला साहब ठाकरे को इसमें बीच में लाने की कोशिश करते हैं, मैं उनका सच्चा सिपाही हूं, मैं कभी हारा नहीं हूं, मैं झुकूंगा नहीं। आपको झुकाने की कोशिश कोई नहीं कर रहा। ED को इस मनी लॉन्ड्रिंग केस में, पात्रा चाल का जो एक हजार एक हजार चौंतीस करोड़ रुपए का घोटाला है, उसमें जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस खुलकर के सामने आ रहा है, उसमें पीएमएलए एक्ट के तहत आप पर कार्रवाई चल रही है, prevention of money laundering act के तहत कार्रवाई चल रही है। तो उसमें ED आपसे सवाल करना चाह रही है, क्योंकि इसमें जो इनके सहयोगी हैं उनसे पूछताछ हो चुकी है, चाहे फिर वो प्रवीण राउत हो जो इनके दोस्त हैं, या फिर पाटेकर हो इनके दोस्त हैं, इनकी पत्नी वर्षा राउत, उनसे भी लगातार पूछताछ चल रही है। तो ED इस कार्रवाई में उनके क्या जवाब दिए गए उन सवालों के और ये क्या जवाब देते हैं उसकी तुलना करना चाह रही है ED. उसमें भी आप जो है उनसे लगातार दूर भाग रहे हैं, आपको 7 अगस्त से बाद का समय चाहिए, अगर आपने कुछ किया नहीं है, अगर आप बिल्कुल पानी की तरह साफ है तो आपको इतना समय क्यों चाहिए?
जिस तरीके से कहा जा रहा था कि जो अब तक महाविकास अघाड़ी था कि उनको ये आशा थी जो Sanjay Raut हैं कि जो Sharad Pawar हैं जिनको वो वरिष्ठ मानते हैं वो उनका साथ देंगे, अजीत पवार उनका साथ देंगे, लेकिन शाम होते होते अजीत पवार और Sharad Pawar दोनों ने ये कहा है कि ED की जो कार्रवाई है उसका Sanjay Raut को सामना करना पड़ेगा। और जिस तरीके से पूरा बवाल मचाया जाता है, ED के जो अफसर उनको काम नहीं करने दिया जाता है, जो शिवसेना के वर्कर हैं, जो कार्यकर्ता हैं वो वहां पर बाधा डालते हैं, तो ये किस तरीके की है? और ये कह रहे हैं कि मैं मर जाऊंगा लेकिन सरेंडर नहीं करूंगा, ये कौन सी इनकी हेकड़ी है?
देखिए, आपको सरेंडर करने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, क्योंकि इस देश के सुरक्षा बल इतने सक्षम है कि आपने जो गलत काम किए हैं, जो 1000 करोड़ से ज़्यादा का घोटाला किया है, उसमें आपको अरेस्ट करके ले जाएं, इतनी सक्षम है यहाँ के सुरक्षा बल। ये क्या हो रहा है, उनकी तरफ से इमोशनल कार्ड खेला जा रहा है। और ना सिर्फ Sanjay Raut की तरफ से, इसमें Uddhav Thackeray भी शामिल हैं। आज देखिए, Uddhav Thackeray ने जिस तरह मातोश्री में ठाणे के कार्यकर्ताओं के साथ जब उनकी बातचीत चल रही थी, उस दौरान संबोधन में उन्होंने क्या कहा कि ये Sanjay Raut के खिलाफ जो है साजिश हो रही है, Sanjay Raut के खिलाफ ये जानबूझ के षड्यंत्र किया जा रहा है ताकि हमारी पार्टी खत्म हो जाए। जिस तरह से अभी Eknath Shinde गुट और Uddhav Thackeray गुट को लेकर के चुनाव आयोग में घमासान चल रहा है, उसको लेकर के उन्होंने बात की। लेकिन यहाँ पर जो इमोशनल कार्ड खेला जा रहा है, मैं आपके माध्यम से दर्शकों को बताना चाहूंगा कि ये अगर जिस षड्यंत्र का नाम दिया जा रहा है कि शिवसेना का जो Uddhav Thackeray गुट है उसको खत्म करने की कोशिश की जा रही है, तो ये तो 20 जून से स्टार्ट हुआ है। 20 जून के बाद ही तो जब एमएलसी का चुनाव हुआ उसके बाद ही तो Eknath Shinde बागी विधायकों को लेकर के गए हैं Maharashtra से। लेकिन अगर इससे कार्रवाई की बात की जाए तो ये तो 2022 के स्टार्टिंग से ही कार्रवाई चल रही है Sanjay Raut पर। बहुत पुराना ये केस चल रहा है, चाहे उनकी पत्नी हो, उनके करीबी हो, इन सब पर शिकंजा तो ED का बहुत पहले से कसा जा रहा है। तो यहां पर यह साधने की कोशिश की जा रही है कि BJP जानबूझ करके जो है इनको इनके खिलाफ षड्यंत्र रच रही है। लेकिन BJP को चाहिए क्या? BJP वहां पर सरकार बना चुकी है। और अगर बात की जाए आपके गुट की, वो तो लगातार आपका कैडर वहां पर Maharashtra में गिरता जा रहा है। और जो आपके साथ थे, आपके हितैषी थे, NCP, नेशनलिस्ट Congress पार्टी, आप देख लीजिए अजीत पवार जो इस इस टाइम पे अपोजिशन के वहां पर लीडर हैं, उन्होंने आज बयान दे दिया, जिसकी आपने बात की, उन्होंने आज बयान दे दिया कि अगर इतने सवाल अगर लगातार ED कर रही है तो कहीं ना कहीं इसमें जो है कुछ घोटाला हो सकता है और इनको जो है साथ देना चाहिए ED का, ED की इस कार्रवाई का साथ देना चाहिए। और इसमें जो है कुछ ना कुछ सबूत मिले हैं ED को, तभी तो कार्रवाई कर रही है। तो जो लोग इनके साथ खड़े थे अब वो भी इनसे दूर जा चुके हैं। और अगर बात की जाए इसमें Sanjay Raut और Uddhav Thackeray की, आज से दो महीने पहले अगर आप जाएं तो देखें इनका Maharashtra में कितना वर्चस्व था। अपने आप को ये इस तरह से प्रेजेंट करते थे देश के अंदर, चाहे Uddhav Thackeray हो चाहे Sanjay Raut हो, कि इनसे बड़ा नेता Maharashtra में कोई नहीं है। लेकिन रातों रात जो वहां पर तख्ता पलट हुआ है, Eknath Shinde जिस तरह से उन्होंने छप्पन में से चालीस विधायक अपने साथ लेकर के जो है इनका पूरा कैडर खत्म कर दिया वहां पर Uddhav Thackeray का, उससे बुखला गए हैं, उससे जो है इनको बहुत बड़ा झटका लगा है। और लगातार उसके बाद भी आप देखिए जो है इनके गुट के लोग वहां पर जाकर के शामिल होते जा रहे हैं Eknath Shinde गुट के साथ, चाहे फिर वो सांसद हो, विधायक हो, या फिर पार्षद हो, या फिर पार्टी के संगठनात्मक जिनके पास रिस्पॉन्सिबिलिटीज है वो लोगों, क्योंकि ये इस समय जानते हैं कि 8 अगस्त को बुलाया गया है, इसीलिए 7 अगस्त का समय मांगा गया था कि 8 अगस्त को चुनाव आयोग के सामने तो सब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तो उससे पहले जितना इमोशनल कार्ड इस देश की जनता के सामने खेला जा सकता है वो खेलने का प्रयास किया जा रहा है, चाहे फिर वो सुप्रीम कोर्ट में जाने की बात हो। जब चुनाव आयोग आपको पार्टी सिंबल देता है, 1989 में शिवसेना जब रजिस्टर हुई थी तो चुनाव आयोग के सामने ही तो रजिस्टर हुई थी, कोर्ट में तो नहीं हुई थी। और चुनाव आयोग ही देश में देखता है कि किसको जो है पार्टी सिंबल दिया जाए, किसके जो है वो पार्टी का नाम दिया जाए, जिसके साथ बहुमत होता है उसी को मिलता है, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए तो कहीं ना कहीं इससे दिख रहा है कि इनकी बौखलाहट जो है खुल करके अब सामने आ गई है, अब इनके पास कुछ बचा नहीं है, इसलिए इस तरह के लगातार सोशल मीडिया पर जो है इस तरह के मैसेज जो है वो डाल रहे हैं।
ये Uddhav Thackeray के लिए खास तौर पे कितना बड़ा झटका है कि पहले उनकी पार्टी जाती है, सरकार जाती है, उसके बाद उनका अब चुनाव चिन्ह पर उस पर भी खतरा मंडरा रहा है कि जो असली शिवसेना है वो किसके साथ है, अब इसका भी कोर्ट में फैसला होना है। और अब जो Sanjay Raut, जो उनके मेन जो मुख्य कर्ता धर्ता थे, जो उनको गाइड करते थे कि क्या करना है आगे, अब वही अब ED की हिरासत में चले गए हैं, तो ये Uddhav Thackeray के लिए कितना बड़ा झटका है?
देखिए, ये इसी सवाल में इसका जवाब छिपा हुआ है। आपने कहा मुख्य कर्ता धर्ता, तो वो मुख्य कर्ता धर्ता हर चीज में थे। आज Maharashtra में Uddhav Thackeray की जो हालत हुई है उसके भी मुख्य कर्ता धर्ता जो हैं Sanjay Raut ही हैं। और ये सिर्फ मैं नहीं बोल रहा हूँ, सिर्फ मेरा विश्लेषण नहीं है, आप जितने भी यहाँ पर जो हार्डकोर राजनीतिक विशेषज्ञ हैं उनके पास अगर जाएंगे तो उनका यही कहना है कि Uddhav Thackeray को पूरी तरह से गाइडेंस तो Sanjay Raut ही देते थे। सिर्फ अभी नहीं, पहले से जब से ये सरकार बनी है, ये ऐसा नहीं है कि रातों रात खेल बिगड़ गया, रातों रात Eknath Shinde वहां पर सीएम बन गए। इसकी भूमिका ढाई साल पहले से चल रही है, जब, जब से चाहे वो पालघर में साधु संतों के साथ जिस तरह का व्यवहार हुआ उसके बाद उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, तो कहीं ना कहीं शिवसेना अपनी मूलभूत जो इनके विचार थे उससे भटकी। और जब Eknath Shinde या फिर इनके गुट के बाकी विधायकों ने इनको समझाने का प्रयास किया, इन्होंने बिल्कुल उनकी नहीं सुनी। उस टाइम तो ये Congress और NCP की गोद में जाकर के बैठ गए। अब उसका भुगतान इनको अब करना पड़ रहा है। और जो बात है यहाँ पर Uddhav Thackeray तो पूरी तरह से अकेले पड़ गए, उनके साथ अगर अब कोई बचा है Sanjay Raut थे और उनके बेटे आदित्य ठाकरे, तो बेटे आदित्य ठाकरे वो तो किस तरह के बयान देते हैं आकर के, चाहे फिर वो मेट्रो रेल कार शेड की बात हो तो वो तो हमने देखा है, उनको तो किस तरह के अभी Politics में ज़्यादा ज्ञान है नहीं। और Sanjay Raut थे क्योंकि एक बड़ा चेहरा थे, लेकिन अब उन पर भी ED का जिस तरह से शिकंजा कसा जा रहा है, और ऐसा नहीं है कि ये कोई कोइंसिडेंस है, ED तो पिछले छह महीने से इसमें कार्रवाई कर रहा है। और जैसे जैसे ED को पूछताछ में चीज़ें खुल करके सामने आएंगी कि कितना इसमें घोटाला है, कितने लोगों को कितने पैसे का हेरफेर इसमें किया गया, क्योंकि जिन लोगों से पूछताछ चल रही है उनके करीबियों से, चाहे पाटकर से या फिर प्रवीण राउत हैं, उनकी पत्नी है माधुरी हैं, वो लगातार इसमें यही चीज़ बोल रहे हैं कि इसमें जितने भी पैसे का हेरफेर हुआ है, जो भी लेन देन हुआ है, वो सब Sanjay Raut ने किया है। तो इसको लेकर के ED पिछले इतने दिनों से जो है इन पर शिकंजा कसते जा रही है, इनको बार बार बुलाया जा रहा है। पहले ED ने एक बार बुलाया, एक बार तलब किया बीस जुलाई को, दूसरी बार बुलाया। अब आप खुद सोचिए एक एग्जाम्पल के तौर पर, अगर किसी ने कोई गुनाह किया है और एजेंसियों को उस बारे में पता लगा है, वो एक बार बुलाया, दो बार बुलाया और फिर भी जब उनकी तरफ से सहयोग नहीं किया जा रहा है तो क्या करेगी ED? उनको तो जाकर के छापेमारी करनी पड़ेगी। और जो साढ़े ग्यारह लाख रुपए उन्होंने सीज किए हैं उस बात का प्रमाण है, और साथ में जो 11 करोड़ रुपए की संपत्ति कुर्क हुई है ये इस बात का प्रमाण है कि कहीं ना कुछ दाल में कुछ ना कुछ तो काला है। तो अगर बात की जाए, जो आपका सवाल था कि Uddhav Thackeray इसके बाद जो है आ, कितने अलग थलग पड़े दिखाई देंगे, तो Uddhav Thackeray पिछले कई दिनों से अलग थलग यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि अगर बात की जाए तो Sanjay Raut के अलावा कोई उनके साथ बचा नहीं है। जितने भी पूर्व बाकी बड़े नेता थे वो सब छोड़ करके Eknath Shinde गुट में जा चुके हैं, जितने सांसद थे मैक्सिमम सांसद Eknath Shinde गुट में जा चुके हैं। तो यहाँ पर Uddhav Thackeray जान चुके हैं कि जो पार्टी सिंबल है और जो शिवसेना का नाम है वो जो है उनके हाथ से जाने वाला है आने वाले कुछ दिनों में, तो उसको लेकर उनके मन में जो बौखलाहट है वो अब खुल करके सामने आ रही है उनके बयानों के जरिए।
जिस तरीके से लगातार Sanjay Raut अपने को Maharashtra की Politics का डॉन समझते थे, किसी भी आकर किसी को भी फोन करके वो धमका देते थे, किस तरीके से पत्राचाल की जो गवाह है, महिला गवाह, उसको किस तरीके से भद्दी भद्दी गालियां देते हैं, कोई खौफ नहीं है उनको Maharashtra में, उनको लगता है कि वहां के शहंशाह वही हैं। और किस तरीके से लगातार कंगना रनौत का घर तोड़ा जाता है वहां बीएमसी द्वारा, उस समय किस तरीके से वो वहां पर कह रहे थे कि कोई भी मेरा कुछ नहीं उखाड़ सकता, जो उखाड़ना है उखाड़ लीजिए, लेकिन आज लोग कह रहे हैं कि ED ने सच में उखाड़ लिया, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, जो उखड़ना था वो तो उसी समय दिख गया था जब कंगना रनौत को चुनौती दी गई थी कि आप तो Mumbai में कदम नहीं रख सकती। आई ना Mumbai उस समय, वहां पर भी उनको जो है इसका सामना करना पड़ा। उसके बाद बात की जाए अगर जैसे एक चैनल के Arnab Goswami की कि किस तरह से उन पे जो है आ, फेक ऐसे आरोप लगा करके उनका इतना बड़ा चैनल जो उन्होंने खड़ा किया उसमें जो है उसको बंद करने की कोशिश की, तो वो सिर्फ एक Arnab Goswami पर प्रहार नहीं था बल्कि वो पूरी की पूरी मीडिया इंडस्ट्री पर एक प्रहार था कि आप किस तरह से किसी के घर पे इस तरह से पुलिस भेज देते हैं। वो तो पूरी सोची समझी साजिश सामने दिखाई दे रही थी। अगर उसकी तुलना आप करें जो आज वहां पर चल रहा है, आज तो आपको प्रॉपरली समन जारी करके तलब करके आपको बुलाया जा रहा है ना। उस समय क्या हुआ था, Arnab Goswami के साथ इन्होंने क्या किया था, रातों रात पुलिस भेज दी थी और बिना किसी उनके, बिना किसी लीगल उसके उनको उठा करके जो है जेल में डाल दिया था। और उसके बाद हमने देखा क्या हुआ उस केस का, कुछ भी नहीं हुआ। तो उससे ये साफ तौर पर जाहिर होता है ये डॉन बनने की इन्होंने कोशिश की, लेकिन ये डॉन बन नहीं पाए। इन्होंने पूरा प्रयास किया ये दिखाने का देश भर में कि आ, मेरे इशारे पर ही Maharashtra में सब चीजें चलती है, लेकिन ऐसा वहां पर हुआ नहीं। चाहे फिर वो कंगना रनौत का केस हो, Arnab Goswami का केस हो, या फिर अभी हाल ही में एक ऑडियो मैसेज बहुत तेजी से वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर, अगर आप लोग जाकर के देखेंगे, मैं यहाँ पर नहीं बोल सकता उस आ, जो उसमें बद्दे गाली गलोच उसमें की गई है और आ, सूत्रों के मुताबिक पूरी तरह से वो जो आवाज है वो Sanjay Raut की ही है। एक मराठी प्रोड्यूसर को जो इस मामले में गवाह भी हैं उनको किस तरह की गालियां निकाली जा रही हैं, इतनी भद्दी गालियां, उस 40 सेकंड की वीडियो में 27 बार तो उसमें गाली गलौज की गई है। और इतनी गंदी भाषा आप अपने आप को जो है, आप राज्यसभा सांसद है, आप क्या मॉडल पेश करना चाहते हैं देश के सामने? अपने आप को आप इतना बड़ा जो है Politics का चाणक्य मानते हैं, Politics का डॉन मानते हैं, और ये भाषा का आप प्रयोग कर रहे हैं जब किसी के साथ फोन पर बात कर रहे हैं। उल्टा तो आपसे लोगों को जो है इंस्पिरेशन लेनी चाहिए, लेकिन अगर इस तरह के लोग, इस तरह के सांसद समाज में हैं जो इस तरह की जो है बद्दी गालियों, और ये पहली बार नहीं हुआ है, पहले भी इस तरह के जो है मैसेज वायरल हुए हैं जिसमें उनकी भाषा देखी हमने किस तरह का जो है वो प्रयोग करते हैं, लोगों को डोमिनेट करने की कोशिश करते हैं। तो कहीं ना कहीं अब ये जो समय था Sanjay Raut का, जो ढाई साल का उन्होंने अपना गोल्डन पीरियड, डायमंड पीरियड जो था वो काट लिया है, और उसी से उन्होंने जो है लोग जो टैक्स पे करते हैं उसका जो लोगों के लिए जो घर बनने थे, जो तीन हज़ार उसमें फ्लैट का जो उसमें पात्रा चाल में जो बनने थे, जो उसका पुनर्विकास होना था, तो कहीं ना कहीं उसमें अब ये दिख गया है कि इन्होंने जितना उसमें घोटाला किया है वो दुनिया के सामने है। अब ED ने उस पर जो है शिकंजा कसा है और इनकी जो भाषा है वही इनको ले डूबी है, ना सिर्फ इस ED वाले घोटाले में, इससे पहले भी अगर बात की जाए एक Uddhav Thackeray गुट को भी जो उनका डाउनफॉल हुआ है उसमें भी इनका बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि अगर दीपाली सईद का हम केस देंगे, लगातार ये सुर्खियों में बने रहते हैं इन्हीं मामलों को लेकर। दीपाली सईद को वहां पर बोल रहे हैं कि आपको नहीं बोलना चाहिए, कुछ नहीं बोलना चाहिए। अरे वो कार्यकर्ता है पार्टी की, उसका हक बनता है, डेमोक्रेसी है इस देश में, लोकतंत्र है, वो बोल सकती है कुछ भी पार्टी से रिलेटेड। तो कहीं ना कहीं इन्होंने दिखाने का प्रयास जो किया कि इनके जो है इशारे पर ही सब जो है पत्ते काम करेंगे, तो ऐसा जो है अब खुल करके दुनिया के सामने आ गया और अब वो उनको भुगतान करना पड़ रहा है, और यही एक बहुत बड़ा रीजन है कि इनके हाथ से वहां पर सत्ता गई है।
जी धन्यवाद।